एक छोटे सी गाउ में एक आत्मी पहाड़ पर एक पत्थर तोड़ने का कांग लिया करता। वो सारा दिन मैनत करके पत्थर तोड़ता और शाम को घर आ जाता। उसे अपनी जिंदगी से कोई गिलाशी कुआ नहीं थी। वो कुछ पैसे कमाता और अपने घर वालों को बालता। मगर एक दिन वो पत्थर तोड़के वापस रास्ते से आही रहा होता है। तब ही उसके मन में खयाल आता है कि यार ये भी कोई जिंदगी है। सारा दिन सुबह से शाम तक मैनत करो और लास्त में थोड़े वोते पैसे मिलते हैं जिससे मुश्किल से मेरा और मेरे परिवार का बुजारा चलता है। काश मैं जो सोचता काश में वो बन जाता वो इस प्रकार अपने माहिन में सोचता है। काश मेरे पास ऐसी कोई शक्ती आ जाए जिससे मैं जो सोचू में वो बन जाओ। उसके माइन में यही चलता रहता है, वो घर जाता है, वो अपना खाना खा रहा होता है, पर खाने की तरफ ध्यान नहीं होता है, ध्यान वही होता है कि काश मेरे पास ऐसी कोई शक्ती आ जाए, जिससे मैं सोचूं, जो सोचूं मैं हो ही बन जाओं। तब ही वो जाकर खाना खाकर मुगा दोकर सो जाता है और सपने में खो जाता है तब ही उसे सपने में दिखता है कि उसके घर के बाहर से एक रेली निकल रही है और उस रेली में हजारों लोगों की भीड़ बड़ी हुई है और वो इंतजार कर रहे हैं उसे पॉलिटीशन का उसे एक लीटर का और तब ही वो पॉलिटीशन आता है तो ये आतमी कहता है ये गरीब आतमी कहता है जो पहाड तोड़ने का काम करता है कि यार काश मैं वो पॉलिटीशन होता काश मैं वो पॉलिटीशन होता तो मेरे लिए इतने सारे लोग आते मुस्मिन नहीं है वो ये सोसता है और वो बन जाता है अब वो पॉलिटीशन बन जाता है क्योंकि वो सपने में होता है अपने तो वो जो सूसता है वो बन जाता है अब वो पॉलिटीशन बन जाता है पर जैसे कि पॉलिटीशन को धूप में खड़े होन तो जब वो उठता है तो वो कहता है कि यार इस दुनिया में सबसे ज़्यादा पावरफुल ये पॉलिटीशन नहीं है सबसे ज़्यादा पावरफुल ये सूरज है काश में ये सूरज होता हूँ वो सोचता है और वो सूरज बन जाता है जब वो सूरज बन जाता है तब वो कहता है कि वाह अब मैं दुनिया का सबसे ताक्ट वर वेक्ती बन चुका हूँ पूरी दुनिया में प्रकाश मैं डाल रहा हूँ अब मैं सबसे उपर हूँ वो ये बोलता है और उसके कुछ समय बाद कुछ काले बादल आकर उस सूरज की रोशनी को ढख देते हैं वो देखता है कि अब ने ये क्या हुआ तो हो कहता है कि मतलब इस दुनिया में सबसे ज़्यादा पावर्फ की। पूरे आसमान में बह रहा है, पूरा मजा ले रहा है, पूरा एट्मोस्फियर उसका सब जगई खुण रहा है तभी क्या होता है एक बहुत तेज़ी से फुल स्पीड में हवा आती है और उन बादलों को बहा कर ले जाती है तो वो सोचता है कि अरे इसका मतलब तो यह हुआ कि सबसे ज़्यादा ताकर पावर्फुल यह बादल नही है बलकि यह हवा है काश मैं यह हवा होता वो सोचता है और वो हवा बैच जाता है अब वो सारे में बह रहा होता है जब मन चाहे वो धीरे धीरे बहता है जब मन चाहे वो फुल स्पीड में बहता है अब पूरा आसमान पूरे जमीन सब जगे वो बहता है और वो पूरा खुश होता है अपनी लाइफ से पर ये खुशी भी कुछ रिशनकी होती है तभी उसके सामने एक बहुत बड़ा पहाड आ जाता है और वो हवा उस पहाड को तोड़ने के लिए अपनी पूरी शक्ति लगा देती है मगर उस पहाड को वो हिला तक नहीं पाती तो अब वो कहता है कि इसका मतलब ये हवा भी इतनी शक्तिशाली नहीं है काश में वो पहाड उता वो सोचता है और वो बढ़ जाता है अगले ही शन वो एक बहुत बड़ा पहाड बन जाता है मगर उसकी ये खुशे भी जादा देर तक नहीं टिकती है तभी उसे चोटी आवाज आती है जैसे उसे कोई बार रहा है इधर दर उधर दर वो किड़ गिड़ाता है उसके आसू निकल जाते है कि ये कौन है ये कौन है जो मुझे मार रहा है ये कौन है जो इस पहाड को मानने का दम रखता है काश मैं वो व्यक्ति या वो बंदा बन जाओं जो इस पहाड को तोड़ने का दम रखता है मगर इस बार उसका ये सफना पूरा नहीं हुआ वो रोता है, वो गिडगिडाता है कि काश मैं वो बिक्ती बन जाओं या मैं वो चीज बन जाओं जो इस पहाड को तोटने का दम रखती है मगर नहीं, अब की बार उसका सपना पूरा नहीं होता मैं आप से पूसता हूँ क्यों, what is the reason behind this क्यों ऐसा नहीं होगा कि वो क्यों वो नहीं बन पाया तब ही उसकी अचानक से एक दम आख खुलती है, उसकी सामने एक शीशा होता है जिसमें उसे अपना चेहरा लिखाई देता है तब उसे जाके बास समझ आती है कि वो वो व्यक्ती क्यों नहीं बन पाया जो पहाड को तो उड़ने का दम रखता है क्यों नहीं बन पाया Because वो खुद धाबू